हेलो एवरीवन, अगर आपको भी चाहिए flat belly तो ये है बेस्ट flat belly workout जिसकी रिजल्ट आपको एक मंथ के अंदर ही मिलेगी अगर ये आप हर रोज़ करोगे। और मैंने गाइडलाइंस दे के रखा है, सिर्फ टेन वर्कआउट्स है, आपको थर्टी सेकेंड करना है और टेन सेकेंड्स बीच में रेस्ट लेना है। टाइमर ऑन है, मैं जैसे करते जा रही हूँ ना आप वैसे ही कीजिएगा। आप अपने शोल्डर्स को थोड़ा सा ऊपर उठाना है और पैरों को बाईसाइकिल मूवमेंट की तरह करना है। इससे आपके लोअर बेली पर बहुत ही ज़्यादा प्रेशर पड़ने वाला है और आप देखोगे ना थोड़ा वर्कआउट करने के बाद ही आप बहुत ज़्यादा टायर्ड फील करोगे, लेकिन आपको गिव अप नहीं करना है। ओनली सेवन मिनट्स है ये वर्कआउट और अगर आपने इसे अच्छे तरह से कंप्लीट किया ना तो एक मंथ में आप बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखोगे। और सिर्फ वर्कआउट ही करते जाना नहीं है, साथ में आपको एक अच्छा हेल्दी डाइट भी लेने की बहुत ज़रूरत है जिसमें प्रोटीन की मात्रा अच्छे से होना चाहिए। हर मील में आपको प्रोटीन लेना चाहिए। और आपने डाइट प्लान को कैसे प्लान करोगे, मेरे चैनल में ऐसे बहुत सारे वीडियो हैं और अपकमिंग वीडियो भी मैं यही बताने वाली हूँ आपको कि फुल डे में आप कैसे अपने मील को प्लान कर सकते हैं, घर के खाने को खाकर ही कैसे आप अपनी belly fat को कम कर सकते हैं। और ये वाले वर्कआउट में आप अपने लेग्स को नीचे की तरफ लेके जाएंगे, लेकिन आपको ज़मीन पर अपने लेग को टच नहीं करवाना है। आप इस वर्कआउट का जो टाइमर है ना उसी अकॉर्डिंगली आपको ये वर्कआउट करना है। ये फॉलो अलोंग है, मैं जैसे जैसे करते जा रही हूँ आपको वैसा ही करना है, क्योंकि हमको रेस्ट लेना है टेन सेकेंड्स और थर्टी सेकेंड्स में नेक्स्ट वर्कआउट करना है। इस वर्कआउट के लिए ना आप अपने लेग्स को जितना हो सके स्ट्रेट रखिएगा। बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट है, आप देख सकते हो मेरी भी लेग्स थोड़ी सी बेंड हो गई है, लेकिन आप कोशिश कीजिए स्ट्रेट रखने की और फिर आप अपने बॉडी को नीचे लेके आइएगा और फिर आपको अपने हील्स को टच करना है। तो इससे आपकी बेली पे एक क्रंच मूवमेंट होने वाला है और इसी से आपकी लोअर belly fat कम होने लगेगी। ये वाली वर्कआउट ना बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है आपकी लोअर बेली, अपर बेली और होल बेली को कम करने के लिए। दस सेकेंड रेस्ट ले लीजिए और उसके बाद हम शुरू करेंगे अपनी नेक्स्ट वर्कआउट को, जिसके लिए आप अपने पैरों को अच्छे से स्ट्रेट कर लीजिएगा और फिर आपको ये वाली सीजर्स करने हैं। और इसके लिए भी ना आप अपने लेग्स को जितना नीचे रखोगे, जितना आपकी लेग्स ज़मीन के क्लोज रहेगी, उतना आप देखोगे कि आपकी लोअर बेली बहुत ही ज़्यादा एक्ट हो रही है, बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेस पड़ रहा है। और आप देख सकते हो मेरी भी हालत बहुत ही ख़राब हो रही है, लेकिन आपको गिव अप नहीं करना है। आपको पता है नो पेन नो गेन, तो आप जितना पेन लोगे उतना ही गेन आपको महसूस होने वाला है।
तो देखा ना।
ना देखते ही देखते हमारी थर्टी सेकेंड्स कंप्लीट हो गई है, लेकिन हमारा बेली जो है ना अभी बहुत रो रहा है और अपने belly fat को और रुलाना है ताकि हमारी बेली भी फ्लैट हो जाए। आपको बस ये वन मंथ करना है, थर्टी डेज़ अपने दूसरे वर्कआउट्स के साथ भी आप इसे कर सकते हैं। आप अगर दूसरे वर्कआउट्स नहीं करते हैं, आप नॉर्मली वॉक भी कर सकते हैं। आफ्टर एवरी मील ट्वेंटी मिनट्स आप वॉक कीजिए या फिर आप forty minutes at a go walk कीजिए और साथ में ये वाली वर्कआउट थर्टी डेज़।
और आप देखोगे ना मैजिक हो रहा है। एक मंथ में आपकी जो ट्रांसफॉर्मेशन होगी ना, आप प्राउड फील करोगे खुद पर। तो देखते ही देखते हमारी नेक्स्ट एल्बो टू नी वाली क्रंच वर्कआउट भी ख़त्म होती है। आप 10 सेकेंड रेस्ट लीजिए और ये वर्कआउट जब आप करोगे ना, आपको ये नहीं सोचते रहना है कि हम रेस्ट कब लेंगे, रेस्ट कब लेंगे। पूरी फोकस हमें अपनी मसल्स पर रखनी है। अपने पैरों को जब उठा रहे हैं, हमारी बेली मसल्स किस तरह से कॉन्ट्रैक्ट कर रही है वो देखना है हमें। और ये हम लेग रेस करेंगे और फिर हिल टैप करेंगे और इसमें भी हमें अपने पैरों को ज़मीन पे टच नहीं करवाना है। जितना नीचे हो सके अपने पैरों को लेके जाइए। मैं बार बार यही बोल रही हूँ। आप चाहे तो अपने शोल्डर्स को नीचे रख के भी कर सकते हैं या फिर थोड़ा सा ऊपर उठाइए ताकि आपकी बेली मसल्स फैट और भी ज़्यादा जल्दी बर्न हो जाए। और आप देखोगे ना बहुत ज़्यादा इंटेंस लोअर बेली पेन भी आपको होने वाला है। फर्स्ट वीक में तो आपकी बेली मसल्स बहुत ही ज़्यादा पेनफुल रहने वाली है, लेकिन फिर भी आपको गिव अप नहीं करना है, ये वर्कआउट करते रहना है। अब नेक्स्ट वर्कआउट के लिए ना आप थोड़ा सा अपने बॉडी को 45 डिग्री पीछे लेके जाइए और इस तरह से अपने अपर बॉडी को आपको ट्विस्ट करना है ताकि आपकी जो साइड फैट होती है ना, जो जिसको साइड मफिन टॉप कहते हैं या फिर लव हैंडल्स कहते हैं, वो भी गायब हो जाएगा।
अगर
अगर ये आपको थोड़ा सा डिफिकल्ट लग रहा है ना तो आप अपने पैरों को ज़मीन पर टच करके भी कर सकते हैं, लेकिन कोशिश कीजिए ज़मीन से उठाने की पैरों को, तब आप देखोगे ना बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव होने वाला है। तो ये छोटे छोटे स्टेप्स मैं आपको हर वर्कआउट में बताऊँगी ताकि आपकी वर्कआउट से बहुत ज़्यादा इंटेंस हो जाए और आपको बहुत ज़्यादा इफेक्ट मिलने वाला है। और आप देख रहे हो मेरी हालत बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो गई है इस वर्कआउट के बाद भी, लेकिन फिर भी हमें गिव अप नहीं करना है। Just three more minutes to go और ये वाली वर्कआउट होने वाली है सबसे ज़्यादा इंटेंस एंड सबसे ज़्यादा पेनफुल। आपको अपने दोनों पैरों को अपने चेस्ट की ओर लेके आना है और फिर उसे नीचे की ओर लेके जाना है, लेकिन ज़मीन से आपको टच नहीं करवाना है और ज़मीन के जितने नज़दीक हो सके आप अपने पैरों को लेके जाइए। Just five more seconds to go, come on everyone, I know you can do it. और देखते ही देखते हमारी फाइव सेकेंड्स ओवर हो गई है and I am so proud of you. तो चलिए मैं आपको ये भी बता दूं कि ये वर्कआउट आप कब कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा होगा आप अगर आप सुबह एम्प्टी स्टमक करते हैं, आपने अपना वॉक कर लिया है उसके बाद करते हैं। अगर आपको सुबह करने का टाइम नहीं मिलता है तो अगर आप शाम को भी कर रहे हैं ना तो आपको भी इफ़ेक्टिव रिजल्ट्स मिलने वाला है, लेकिन तुरंत कुछ हैवी मील करने के बाद ना कीजिए, थोड़ा सा गैप दीजिए, at least two to three hours अपने हैवी मील के बाद।
हाँ।
अगर आप प्री वर्कआउट मील लेना चाहते हैं, कुछ छोटे मोटे स्नैक्स जैसे एक बनाना हो गया, थोड़े सोक्ड नट्स हो गए, या फिर आप छोटा सा बोल में थोड़ा सा ओट मील ले सकते हैं, या फिर आप एक बॉइल्ड एग ले सकते हैं। ये छोटी छोटी चीज़ आप खा के कर सकते हैं वर्कआउट, लेकिन आपको बहुत बड़ा मील खाकर ही वर्कआउट नहीं करना होता है। इससे आपकी वर्कआउट की इफेक्टिविटी कम हो जाती है, आप अच्छे से वर्कआउट भी नहीं कर पाते हो और आपका जो फूड है ना वो एब्जॉर्ब नहीं होता है ठीक से, इंटरफेयर करता है। तो कभी भी वर्कआउट के तुरंत पहले ही हैवी मील ना लें।
और ये हमारा लास्ट वर्कआउट है जिसको हम high rise plank and shoulder tap कहते हैं, जिसमें आप अपने बॉडी को इस तरह से ऊपर की ओर उठाइएगा और अपने शोल्डर्स को आपको टैप करना है।
तो ये है Last.
Last workout, give it all you have. और अगर आप इसको दो बारी रिपीट कर सकते हैं आफ्टर 15 डेज तो आपको मिलने वाला है और भी अच्छा रिजल्ट। तो इसी के साथ हम करते हैं हमारी वर्कआउट को एंड। आई होप आपने एंजॉय किया है और I am feeling so proud कि आपने मेरे साथ ये फिनिश भी किया है। और मिलेंगे बहुत जल्द एक और वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए, सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को ऐसे और भी वीडियोस को देखने के लिए एंड सारे गाइडलाइंस को फॉलो कीजिए। बाय।